हेलो एवरीवन, वंस अगेन आपका स्वागत है यूबॉर्न एकेडमी में। जैसा कि हम पहले बता चुके हैं कि हम इस चैनल में कक्षा छः से कक्षा दस तक के साइंस को पूरी तरह डिकोड करेंगे। Class 10th के अंतर्गत साइंस का ये सेकंड चैप्टर चल रहा है जिसका नाम है acid bases and salt, अम्ल क्षार और लवण। इससे पहले हम इस चैप्टर के फोर वीडियोस देख चुके हैं, जिसमें हमने फर्स्ट वीडियोज में एनसीईआरटी का इंट्रोडक्शन वाला पार्ट देखा था, एसिड और बेस की जो जनरल करैक्टरिस्टिक्स थी उसको डिस्कस किया था। वीडियो नंबर सेकंड में हमने कुछ जो इंडिकेटर्स थे, लाइकेन हो गया, मिथाइल ऑरेंज हो गया, फिनोप्थिलिन है या कुछ ऑल फैक्ट्री इंडिकेटर्स थे, उसके बारे में डिस्कस किया था। वीडियो नंबर थ्री में हमने जो मेटल एटम है उन मेटल एटम की एसिड से रिएक्शन देखी थी और बेस से रिएक्शन देखी थी। उसके अलावा वीडियो नंबर फोर्थ में हमने मेटल एटम को मेटल सॉरी मैसिड एसिड को मेटल के कार्बोनेट्स और मेटल के जो बाइकार्बोनेट्स हैं उनसे रिएक्शन कराई थी। आज के इस वीडियो में हमारे पास जो एसिड है वो कैसे बेस से रिएक्शन करता है, यानी जो हमारे पास neutralizationreaction भी होती है, एक acid base रिएक्शन करने के बाद क्या होती है, neutralizationreaction बनती है, तो उसको डिस्कस करेंगे। जिसने चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया वो सब्सक्राइब कर लें ताकि आपको पूरे वीडियो मिलते रहें। चलिए शुरू करते हैं acid bases and salt part fifth. How do acid and bases react with each other, कैसे अम्ल और क्षार एक दूसरे से अभिक्रिया करते हैं, तो उसके बारे में हम यहाँ पर डिस्कस कर रहे हैं। तो मैंने इंट्रोडक्शन में बता दिया कि एसिड क्या होता है, बेस से रिएक्शन करने के बाद क्या होता है, उसका जो इफेक्ट होता है उसको क्या करता है, रिड्यूस करता है। तो acid base से रिएक्शन करने के बाद जो रिएक्शन होती है उसे क्या बोलते हैं हम, neutralizationreaction होती है। न्यूट्रल तो करेगा ही, भले ही न्यूट्रल कम करे या ज़्यादा करे, मतलब एसिड ज़्यादा होगा तो बेस के इफेक्ट को उतना ज़्यादा, मतलब एसिड स्ट्रॉन्ग है, बे, बेस वीक है, तो उसके अकॉर्डिंग इफेक्ट को कम किया जाएगा। लेकिन इफेक्ट क्या होगा, रिड्यूस किया जा सकता है कुछ ना कुछ, या तो पूरा न्यूट्रलाइजेशन हो जाएगा, जैसे स्ट्रॉन्ग एसिड और स्ट्रॉन्ग बेस के जो सॉल्ट बन रिएक्शन होती है तो वो क्या होती है, वो रिएक्शन तो पूरी न्यूट्रलाइज हो जाती है। लेकिन कुछ में क्या होता है, न्यूट्रलाइजेशन टेक्स प्लेस, न्यूट्रलाइजेशन क्या होगा उसमें कंप्लीट किया जाएगा, लेकिन कुछ में ज़्यादा मात्रा में और कुछ में कम मात्रा में रिएक्शन पॉसिबल होगी। Activity 2.6, take about 2 milliliter of dilute NaOH solution in a test tube and add 2 drops of phenolphthalein solution. हमारे पास क्या है, जो NaOH है उसका क्या लेना, हमें एक सॉल्यूशन लेना है टेस्ट ट्यूब में, और उसके बाद हमें क्या मिलाना है, उसमें फिनोप्थिलिन मिलाना है। फिनोप्थिलिन क्या है, अपने आप में एक इंडिकेटर है। फिनोप्थिलिन क्या अपने आप में एक इंडिकेटर है। एसिड के साथ ये कोई कलर नहीं देता, लेकिन बेसिस के साथ क्या कर देता है, ये जो बेसिस का कलर होगा उसमें कैसा, अ, पिंक कलर प्रोड्यूस करता है। तो ये बेसिस को पहचानने के लिए काम किया जाता है। What is the colour of the solution, जो कलर होगा उस कलर, जो सोल्यूशन है उस सोल्यूशन का कलर क्या है, तो ये क्या करना आपको चेक करना है। तो जनरल ऑब्जर्वेशन है, ठीक है। एसिड के साथ क्या होगा, जो फिनोप्थिलिन है वो कोई भी कलर नहीं देता है, जबकि बेसिस के साथ क्या करता है, कलर कैसे कर देता है, इसको पिंक कलर में कन्वर्ट कर लेता है। Add dilute H C L solution to the above solution drop by drop. उसके बाद क्या करना है, उस सॉल्यूशन में आपने क्या लिया, जो एन जो सॉल्यूशन लिया था उसमें सबसे पहले आपने क्या लिया, एनएओएच का सॉल्यूशन लिया हुआ है, उसमें उसके बाद क्या डाला आपने, फिनोप्थिलिन डाला हुआ है। फिनोप्थिलिन क्या है, इंडिकेटर है, सिंथेटिक इंडिकेटर है जिसको लेबोरेटरी में बोलते हैं, ठीक है। फिनोप्थिलिन का अपना कोई कलर नहीं होता, ये कलरलेस होता है, लेकिन बेस में मिलाने पर क्या कर देता है, ये पिंक कलर कर देता है, ठीक है। एसिड में कोई भी चेंजेस नहीं आता है। तो ये फिनोप्थिलिन का जनरल प्रॉपर्टीज है, इसको याद रखिएगा। तो हमने क्या किया, जो एनओएच का सोल्यूशन होगा उसको हम फिनोप्थिलिन जैसे ही मिलाएंगे तो क्या कलर करेगा, पिंक कलर कर देगा। उसके बाद क्या करना है आपको, उसमें ड्रॉप बाय ड्रॉप क्या डालना है, एचसीएल डालना है। तो अब देखिए हमारे पास क्या है, is there any change for the reaction mixture, ठीक है। रिएक्शन का जो मिक्सचर है उसके कलर में कोई चेंजेस आता है या नहीं आता है, आपसे पूछा जा रहा है। तो क्वेश्चन किया जा रहा है आपको, why did the colour of the phenolphthalein changes after addition of an acid. Acid मिलाने के बाद जो फिनोप्थिलिन है उस फिनोप्थिलिन का जो कलर है, जो उसमें शुरू में क्या किया था हमने, दोबारा बताता हूँ मैं, एनओएच का सोल्यूशन लिया था, उसमें आपने क्या डाला, फिनोप्थिलिन डाला हुआ है, तो कलर कैसे कर देगा, पिंक हो जाएगा। पिंक होने के बाद आप क्या डाल रहे हैं, उसमें एचसीएल का सोल्यूशन डाल रहे हैं, एसिड मिला रहे हैं, तो एसिड क्या करेगा, जो बेस है उस बेस का इफेक्ट को क्या करेगा, कम करेगा। तो जो पिंक कलर होगा वो पिंक कलर क्या होगा, धीरे धीरे करके क्या होगा, लाइट होते जाएगा। और एक स्टेज ऐसी आएगी जहां पर टोटल जितना बेस था उतना ही आप एसिड मिला देंगे, तो वो जो कलर था, जो पिंक कलर आया था, वो पिंक कलर क्या होगा, डिस्चार्ज हो जाएगा, या उसका कलर क्या हो जाएगा, चेंज हो जाएगा। Now add few drop of NaOH solution of the above mixture. फिर उसके बाद क्या करना है आपको, एचसीएल मिलाने के बाद फिर क्या मिलाना है आपको, जैसे ही कलर क्या उसका फेड हुआ या कलर क्या हुआ, लाइट हो गया, तो उसके बाद फिर क्या मिलाना है, उसमें आपको एनओएच मिलाना है। एनओएच मिलाएंगे तो फिर उसकी कलर की इंटेंसिटी क्या हो जाएगी, बढ़ जाएगी। Does the pink colour of phenolphthalein reappear, उसके बाद क्या होगा, जो फिनोप्थिलिन का जो कलर है वो कलर क्या होगा, दोबारा वापस आएगा नहीं आएगा, तो ये आपसे पूछा जा रहा है। What, why do you think this has happened, ठीक है, आप क्या आपके माइंड में क्वेश्चन चल रहा है कि ऐसा क्यों हुआ। तो ये क्या हमारे पास तीन, अ, मतलब एक्टिविटी थी। वापस दोबारा सुनिए क्या कहा हमने, एनओएच का सोल्यूशन लिया, उसमें क्या मिला हमने, फिनोप्थिलिन, तो कलर कैसा हो गया, पिंक हो गया। पिंक कलर में हम एस से मिलाएंगे तो जो कलर होगा वो क्या होगा, फिर फेड होते जाएगा, कलर क्या होगा, डिस्चार्ज, डिसअपेयर होते जाएगा। उसमें हम एनओएच फिर मिला देंगे तो कलर क्या होगा, रीअपेयर हो जाएगा। तो ये क्या था हमारे पास, एक्टिविटी थी। In above activity we have observed that the effect of in a base is nullified by an acid and vice versa. हमारे पास क्या होगा, जो एसिड होता है एसिड के इफेक्ट को क्या करता है, बेस कम कर देता है, और बेस के इफेक्ट को क्या करता है, एसिड कम कर देता है। The reaction taking place is written as, जो हमारे पास क्या थी, acid base से रिएक्शन करने के बाद क्या बनाता है, सॉल्ट बनाता है। तो ये रिएक्शन हमारे पास जनरल है। एनएओएच सोडियम हाइड्रोक्साइड को हम हाइड्रोक्लोरिक एसिड से रिएक्शन करा रहे हैं तो हमारे पास क्या बनेगा, प्रोडक्ट एनएसीएल बनेगा, और हमारे दूसरा प्रोडक्ट क्या होगा, उसका बाय प्रोडक्ट एच टू ओ है। तो एच टू लिक्विड फॉर्म में क्या होगा, यहाँ पर अलग होगा। इसके अलावा जो हमारे पास और जो कंपोनेंट दिया है ये एक्वस स्टेट में है। एक्वस स्टेट का मतलब क्या होगा, वाटर के फॉर्म में एक्वस स्टेट में क्या होंगे, प्रेजेंट होंगे। वाटर है ना, यहाँ पर एक्वस स्टेट में लिया गया है।
The reaction between an acid and base to give a salt and water is known as a neutralization reaction. ये मैंने शुरू में ही बताया था इंट्रोडक्शन में। हमारे पास क्या होता है, acid base से रिएक्शन करने के बाद क्या होता है, उसको क्या, उसका इफेक्ट क्या होता है, उसको कम कर लेता है। तो इसे क्या बोलते हैं हम, उदासीनीकरण अभिक्रिया बोलते हैं। यानी हमारे पास क्या हुआ, acid base से रिएक्शन करने के बाद उसका जो इफेक्ट होगा उसको न्यूट्रलाइज कर लेता है, और रिएक्शन का जो टाइप होगा, रिएक्शन किस प्रकार की होगी, neutralization reaction. In general a neutralization reaction can be written as base plus acid is equal to salt plus water. अगर हम जनरल neutralizationreaction लिखना चाहें तो हमारे पास क्या होगा, एसिड में हम बेस को मिक्स करेंगे तो सॉल्ट बनेगा और वाटर बनेगा। तो ये जनरल क्या थी हमारे पास इक्वेशन थी। Reaction of metallic oxide with acid, जो हमारे पास क्या मेटल के ऑक्साइड है, उस मेटल के ऑक्साइड को हम एसिड से रिएक्शन कराएंगे तो उसमें क्या प्रोडक्ट बनेंगे, तो यहाँ पर डिस्कस किया हुआ है। जैसे मेटल के ऑक्साइड में एग्जांपल बना देता हूँ आपके पास, जैसे एन ए टू है, एन ए टू ओ, ये भी क्या है मेटल का ऑक्साइड है। मैग्नीशियम का ऑक्साइड एम जी ओ है, ये मैग्नीशियम का ऑक्साइड हो गया। एल्यूमिनियम का ऑक्साइड क्या होगा आपके पास, A L two O three, ये एल्यूमिनियम का ऑक्साइड होगा। जिंक ऑक्साइड की बात करें तो हमारे पास क्या बनेगा, जेड एन ओ बनेगा। कैल्शियम का ऑक्साइड सी ए ओ बनेगा। तो ये क्या हमारे पास डिफरेंट टाइप्स के क्या है, मेटल के ऑक्साइड है। याद रखिएगा मेटल के ऑक्साइड का जो नेचर होता है वो बेसिक होता है। मेटल, मेटल के ऑक्साइड का नेचर क्या होता है, बेसिक होता है, और नॉन मेटल के ऑक्साइड का नेचर क्या होता है, एसिडिक होता है। तो ये जनरल, अ, प्रॉपर्टी है, इसको याद रखिएगा। एक्टिविटी 2.7 को हम डिस्कस कर रहे हैं अब। Take a small amount of copper oxide in a beaker and add dilute hydrochloric acid slowly while stirring. ठीक, आपको क्या करना है, कॉपर ऑक्साइड लेना है। कॉपर ऑक्साइड का फॉर्मूला क्या बनेगा हमारे पास, सी यू ओ। एक बीकर में आपको कॉपर ऑक्साइड लेना है, इसके साथ क्या मिलाना है आपको एच सी एल मिला देना है। आपको क्या कर देना है, इसमें एच सी एल को मिक्स कर देना है। तो कॉपर ऑक्साइड को आपको एच सी एल के साथ, मेटल के ऑक्साइड को आपको एच सी एल के साथ करना है, मिक्स करना है और उसको स्टिर करना है, लगातार क्या करना है, उसको हिलाते रहना है। Note the colour of the solution, what has happened to the copper oxide. ठीक है, आपके उसके बाद क्या करना है, आपको जो इसका कलर था उस कलर को क्या करना है, नोट करना है। और कॉपर ऑक्साइड का जो कलर है, ठीक है, क्यूप्रक ऑक्साइड का जो कलर होगा उसमें क्या चेंजेस आते हैं, तो इसके क्या करना है, आपको जनरल ऑब्जर्व करना है। You will notice that the colour of the solution becomes a blue green and the copper oxide dissolve. ठीक है, आप देखेंगे कि उसका जो सोल्यूशन होगा, जैसे हमारे पास क्या था, क्यूप्रिक ऑक्साइड था, सी यू ओ था, उसमें क्या कर दिया आपने, एच सी एल को मिक्स किया। एच सी एल को एसिड को मिक्स करने के बाद उसका जो कलर है वो कैसा, अ, हो जा रहा है, ब्लू ग्रीन। ठीक है, नीला हरा आपको सोल्यूशन मिलेगा। ये किसके बेस पे होगा, जो कॉपर ऑक्साइड है वो कॉपर ऑक्साइड क्या होगा वहां पर डिजॉल्व हो गया। The blue green colour of the solution is due to the formation of copper second chloride in the solution. उस सॉल्यूशन में क्या होगा, हमारे पास क्या था, C U O plus H C L, तो वहां पर क्या बनेगा, क्यूब रिएक्शन लिख देता हूं मैं, C U O plus H C L is equal to क्या बन गया आपके पास, क्यूप्रिक क्लोराइड बन गया, C U C L two plus H two. ये आपके पास रिएक्शन होगी। ठीक है, ये क्या आपके पास रिएक्शन है। तो हमारे पास क्या था, जो ब्लू ग्रीन कलर आएगा, ठीक है, ब्लू ग्रीन जो कलर आ रहा है वो किसके बेस पर आ रहा है, सी you C L two के बेस पर आ रहा है। कॉपर सेकंड क्लोराइड बोलते हैं इसको हम। तो कॉपर सेकंड क्लोराइड जो बन रहा है उसके बेस पे क्या आ रहा है, कलर कैसा आ रहा है, ब्लू आ रहा है।
The general reaction between a metal oxide and the N N acid can be written as, हमारे पास क्या होगा, जो मेटल का ऑक्साइड होगा उसका एसिड के साथ जो जनरल रिएक्शन है उसको हम लिख रहे हैं। तो metal oxide plus acid is equal to salt plus water. Metal oxide क्या करेगा, एसिड से रिएक्शन करने के बाद क्या बना देता है, सॉल्ट बना देता है और वाटर को क्या करेगा, रिलीज कर देगा। ठीक है, जैसे हमारे पास क्या था, N E two O plus acid H C L लिया हमने, तो हमारे पास क्या बना देगा, एन ए सी एल बन जाएगा, सोडियम का क्लोराइड बन जाएगा, प्लस, प्लस क्या होगा यहाँ पर, वाटर बनेगा। ठीक है, प्लस हम यहाँ पर एच टू लिख देते हैं, एच टू ओ। तो ये जनरल इक्वेशन लिख दिया हमने, मेटल का ऑक्साइड, हाइड्रोक्लोरिक एसिड लिया हमने, मेटल का क्या बन गया, सॉल्ट बन गया, सोडियम क्लोराइड, और वाटर क्या हो गया यहाँ पर रिलीज किया। तो ये क्या थी, इसकी जनरल इक्वेशन थी, यानी जो भी मेटल ऑक्साइड होंगे एसिड से रिएक्शन करने के बाद सॉल्ट बनाएंगे और वाटर गैस क्या करेंगे वहां पर रिलीज करेंगे। इसके बाद जो नेक्स्ट एनसीईआरटी में जो नोट्स वाला पोर्शन होगा उसको हम अगले वीडियोस में डिफरेंट टाइप्स की रिएक्शन है यहाँ पर, कैसे उनकी neutralizationreaction को हमने पार देखा या अन्य प्रकार की जो रिएक्शन है उसको हम अगले वीडियो में जारी करेंगे। Thank you. वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब।